Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। तो आज की इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो में आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे सुमित जैन साहब, जो कि है तो भारतीय मूल के पर वो चाइना में रहते हैं, पर जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है। तो इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
नहीं हट सकते हम लोग हैं, कुछ भी हो जाए शक्ल देखते ही हंसी शुरू हो जाती है।
एडिट कर लेंगे।
या तो आपके जो नाक है उसके ऊपर वो जो जोकर वाला लगा होता है वो लगा हुआ है, या मेरे लगा हुआ है, कुछ तो दिक्कत है। अच्छा होता क्या है अपने साथ भी, हरि मोहन के शो में आप बीच में टपक पड़ी पता नहीं कहाँ से, और आपको देखते ही मेरे अंदर से भी कोई ऐसा कीड़ा जागा है कि मैं भी शुरू हो गया अपने उसी लहर में, ओ आ गई है ये चूड़ियां मांगने के लिए, साड़ी तो दे दी थी हमने।
दोनों के लगा हुआ है। हाँ।
वो सोचे यार ये, ये तुम्हें हो क्या जाता है तुम दोनों को।
मगर खैर अच्छी बात है, हम हंसते बोलते रहते हैं और ऐसा ही होना भी चाहिए। अब मैं इंट्रो भी दे ही देती हूँ शो में, लोग क्या याद करेंगे।
ऑफ कोर्स।
<laughs> शुरू में इंट्रो के बगैर ही गप्पे मारनी शुरू कर दी। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं Arzoo kazmi और आप देख रहे हैं point of view. हमारे साथ हैं जी सुमित जैन साहब और हंसते मुस्कुराते सुमित जैन साहब। और जैसे मैं हमेशा अपनी ऑडियंस से भी कहती हूँ कि हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाकी लाइफ में चाहे जितनी वाट लग रही है वो लगती रहे, क्योंकि वो हमारी नहीं रुक सकती। आपने देखा ही है कि मैंने आज सोशल मीडिया पे एक लेटर भी शेयर किया, एक लव लेटर मुझे जो है pakistan एजेंसी ने भेजा है। वो कहा इधर आओ जरा चाय वाय पिलाते हैं। <laughs> तो मैंने कहा नहीं, मैं इधर ही घर पे ही ठीक हूँ। <laughs> मगर अब देखें क्या होता है। लेकिन सुमित सर, अगर हम बात करें <clears throat> sorry Hindustan Pakistan की, अब मोदी जी ने ओथ टेकिंग सेरेमनी थी और उसी दिन जो है वो कश्मीर में आपके रईसी एक एरिया है, वहां पर जिस तरह से अटैक हुआ, सबसे पहले आप उसको किस तरह देखते हैं?
पहली बात यह कि जो अटैक के
pakistan का नाम लिया सर, pakistan का नाम लिया जा रहा है, लेकिन pakistan की जो कहना चाहिए जो टेरर ग्रुप्स हैं उनके नाम लिए जा रहे हैं बार बार, लेकिन अभी तक कुछ चीज क्लियर नहीं है। मैं ये भी आ, साथ ही लगा दूं। जी।
हम्म, पहली बात तो है कि जो आपको लेटर आया है एफ आई ए का, वो आप चेक कर लीजिए। मुझे लगता है वो पी आई ए की तरफ से आया होगा कि हमारे खिड़कियां दरवाजे जो आप उठा के ले गई थी मामू के कारण, वो वापस कर दीजिए। वो एफ आई ए आपने कर दिया, मुझे लगता है वो पी आई ए था, प्लीज चेक कर लेना, वो पक्की बात है वो वहीं से आया होगा। और तभी आपको लाहौर बुला रहे हैं कि हमारी जो एयरलाइंस हैं इतने घाटे में क्यों जा रही हैं, सारी खिड़कियां दरवाजे तो आपके घर में लगी हुई हैं, तो कुर्सियां भी जो है ये वाली, वो बिल्कुल जो पायलट बैठा होता है वही वाली कुर्सी पे आप बैठी हुई है इस वक्त। पहली बात तो ये।
सही।
दूसरा दूसरा ये है जो हमारे यहाँ पर रईसी, देखिए पहली बात है कि क्योंकि भारत में गरीबी कोई है नहीं, रईसी ही है, तो हर जगह पे रईसी होने के कारण तो आपको भी लगा कि रईसी जगह है, यहाँ पर अटैक किया जाए ताकि भारत को तंग किया जाए, और कुछ भी था बात नहीं था। वो आए तो होंगे कोई ना कोई हिंदुओं को लूटने के लिए, क्योंकि जिहादी हैं, जिहादी तो यही काम करता है। लेकिन हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने ओथ लिया उसी वक्त किया है, that means symbolic भी है। सिंबॉलिक ये है welcome to the seat. हम भी समझते हैं लैंग्वेज का, तभी जब तक वो अटैक नहीं कर दिया गया था, आपके प्रधानमंत्री ने भी कॉन्ग्रेचुलेट नहीं किया था हमारे प्रधानमंत्री को कि भी मुबारकबाद। अटैक होने के बाद मुबारकबाद दी है आपके जिसने भी, जो कि नॉन शरीफ है उन्होंने। अब
क्योंकि सर वो चाइना में थे, चाइना में आपको पता है कि कितना कितनी दिक्कत है सोशल मीडिया की।
हाँ, मैं मैं समझता हूँ मैं समझता हूँ। मैं तो वीडियोज़ बना सकता हूँ चाइना से, वो ट्वीट नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ इस बात का। और as far as as far as अब होगा क्या? आप कह रही हैं कि आपकी जो किसी भी टेररिस्ट ऑर्गनाइज़ेशन जो है, उसका नाम लिया जा रहा है। भई वहीं से मैसेज आया है कि हमने ही किया है।
हम्म,
जो लश्कर-ए-तैयबा की जो एक ऑर्गनाइज़ेशन का एक नीचे छोटा-सा विंग है, उन्होंने बोला है कि हमने ये काम किया है, तो हम उनके ऊपर एलिगेशन नहीं लगा रहे। उन्होंने अपने ऊपर एलिगेशन खुद ही लगा लिया कि ਸਾਡਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ है। हमने भी मान लिया कि आपका किया हुआ है।
सही।
अब किसने करवाया है, क्या किया है, वो हम भी समझते हैं। That means कहीं न कहीं pakistan वालों को कुछ सालों के बाद मतलब कई लोग होते हैं उनको खुजली चली रहती है, खुजली खत्म ही नहीं होती। तो ये खुजली है कि यार कोई जवाब नहीं आ रहा, कोई यहाँ से कोई लव लेटर नहीं गया, कोई चूड़ियाँ नहीं भेजी हैं। अब ये चूड़ियों के टाइम है, साड़ी हमने दे दी, चूड़ियाँ पहनाने वाला काम रह गया है आपके आर्मी चीफ को। उसके लिए वो कह रहे हैं बार-बार उकसा रहे हैं मोदी जी को कि मोदी जी कुछ करो। पिछले साल से हमने दो बार अटैक कर दिया आपके आर्मी के ऊपर, अभी हमने लोगों के ऊपर किए हैं, कोई जवाब दो। मुझे लगता है खुजली अब खत्म करने का टाइम आ गया है। पिछली बार हमने दो हज़ार उन्नीस में खुजली खत्म की थी, अभी तक खुजली चल रही थी। अभी-अभी थोड़ी-सी खत्म हुई है, दोबारा से अब खुजली करने का टाइम आ गया है। तो चिंता मत कीजिए, इस बार मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ, मोदी की गारंटी है, सुमी जान की गारंटी मत समझ लेना, ये मोदी की गारंटी है। और राहुल गांधी ने भी गारंटी दी थी लोगों को एक एक लाख रुपए की, वो तो देख लिया आपने कि ये जो लोग गए थे वहां पर, वहां भी वो काले बोरे वाले गए थे सारे मांगने के लिए कि आपने बोला था हम एक लाख रुपए देंगे, हम तो लेके जाएंगे, उनको डंडे पड़े हैं। तो वही काम अब हाँ, मैं तो काला पड़ा, लेकिन वो लेडीज को बोला था, मर्दों को नहीं बोला था, क्योंकि राहुल गांधी को लेडीज लेडीज को ज्यादा शौक है, लेडीज को ही ज्यादा खुश करने में लगा रहता है वो, पता नहीं क्यों, तभी शादी नहीं हुई उसकी।
अच्छा, आपने भी काला पहना हुआ है। मगर
तो इसलिए जो ये जो अ, अभी आपकी खुजली है, इसको परमानेंटली तो वैसे ठीक नहीं हो सकती, क्योंकि आपको पता है कि शुरू से ही खुजली रही है, लेकिन इसको अब ठीक किया जाएगा किसी न किसी जवाब से, और जवाब मैं चाहता हूं इस बार कि जवाब अब आप कुछ ना कुछ हरकत करते हैं, हमारी तरफ से जवाब जाता है, एक ही बार में फुल एंड फाइनल करके स्यापा मुकाओ।
लेकिन सर
मैं तो मोदी जी को बार बार कह रहा हूँ।
नहीं नहीं सर, ऐसी बात नहीं है। देखें, ये ये अटैक जो हुआ है उसका जरूर एक ग्रुप ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, लेकिन उसको आप ये नहीं कह सकते कि pakistan स्टेट की तरफ से हुआ है। ये ये कई लोग ऐसे हैं, कई ग्रुप्स ऐसे हैं जो बिल्कुल pakistan ने पहले बनाए, सपोर्ट किए, सब कुछ किया, अब इनके काबू में नहीं आ रहे हैं और वो लोग नहीं चाहते कि हिंदुस्तान pakistan में बातचीत हो या डायलॉग हो। और जहां तक मुबारकबादी की बात है तो वो तो जाहिर है कि शहबाज शरीफ साहब चाइना में थे तो वो नहीं दे पाए और बाद में उन्होंने दे दी, चले वो एक अलग चीज है। लेकिन सर अगर गवर्नमेंट की बात करें हम, आपके यहाँ जो नई गवर्नमेंट बनी है <clears throat> Modi ji की, ऑलमोस्ट वही टीम है पूरी, क्या उम्मीद लगाते हैं आप? वैसे तो इतने फास्ट तरीके से आज मैंने देखा डॉक्टर जयशंकर की ने अपनी एक फोटो लगाई थी सोशल मीडिया पे कि वो काम भी स्टार्ट कर चुके हैं। क्या उम्मीद लग रही है आपको कि इस बार ये सरकार कैसे चलेगी? क्योंकि बहुत से लोग, भारत के ही बहुत से लोग, pakistan के नहीं भारत के बहुत से लोग कह रहे हैं कि सरकार काफी कमजोर है।
अच्छा, कमजोरी मुझे कहाँ से दिखी आपको, मुझे तो समझ नहीं आया। भी आते ही उन्होंने हजारों करोड़ रुपए तो बांट दिए किसानों को। पहला काम ही ये किया है कि भाई सारे लो पैसे लो। ये कमजोरी में, अगर कमजोरी में हजारों करोड़ रुपए कमाए भेजे जाते हैं तो भाई ये ऐसी कमजोर गवर्नमेंट ही अच्छी है। दूसरी बात, और as far as Jaishankar ji is concerned, काम रुका ही नहीं। इलेक्शन के टाइम पर भी वो काम करते रहे, क्योंकि उन्होंने कोई ये तो है नहीं कि कैंपेनिंग करनी थी, he was still doing his work. और ये काम कभी भी रुकता नहीं होता गवर्नमेंट्स का, क्योंकि इन्हें पता था कि हमने वापस आना ही है। वो स्ट्रांग आए, वीक आए या पूरे नंबर्स लेकर आए, ये उनके ऊपर है। बट काम चलता रहा और ये चलता भी रहेगा। और मोदी जी ने तो इलेक्शंस के दौरान भी कह दिया था कि पहले सौ दिनों में इतना ज्यादा काम मैं करने वाला हूं कि अभी तक तो जो दस सालों में आपने देखा है वो ट्रेलर था, पहले सौ दिनों में मैं उससे ज्यादा काम करके दिखाऊंगा। और मोदी जी जो बोलते हैं वो करते ही हैं, ये तो आपने देख ही लिया। तो ये जो पहले सौ दिन है उसके अंदर इनो, इन, इन्होंने भी कोनो को लंबे जो इनके पच्चीस साल के प्लान्स हैं वो इंप्लीमेंट करने हैं। और योगी जी ने तो बता ही दिया है कि पहले छह महीने में उन्हें कौन सा काम करना है। तो आप जरा बच के रहना, पीओके से थोड़ा दूर रहना, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। और राइजी के बाद तो आप समझ लीजिए कुछ ना कुछ बड़ा होगा, ये मेरी भी गारंटी है, मेरी मेरी मत लेना कि ये मोदी जी की गारंटी है, कुछ बड़ा होगा। आप प्लीज पीओके के आसपास मंडराना मत, पता लगे वीडियो बनाने के चक्कर में गई और आपकी।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह ये पूरी वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और Arzoo kazmi जी और सुमित जैन साहब का पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।